नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उसके पुराने क्वेश्चन पेपर अगर आप लोग उठा के देखते होंगे तो आप सभी लोगों ने देखा होगा कि current affairs आपकी परीक्षाओं में काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान रखता है। आप लोग स्टेट PCS सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं तब भी आप लोग देखते होंगे कि अच्छी खासी संख्या में current affairs से क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में आते ही हैं। या फिर आप लोग स्टेट स्टेट लेवल के और भी एग्जाम देखिए, जैसे टीचर्स भर्ती हो गया या police, दरोगा या पटवारी, इस तरह की तमाम एग्जाम होते हैं। इसी तरह के आप सेंट्रल में देखते हैं SSC, bank, railway, इस तरह के तमाम एग्जाम वहाँ भी होते हैं। और इन सभी में आप देखिए current affairs से अच्छी खासी संख्या में क्वेश्चंस आते रहते हैं। आपने देखा होगा कि अगर आप पहले से जुड़े हुए हैं तो एक आपकी current affairs से सीरीज चलाई हुई थी monthly current affairs 2021 के नाम से, और आपने देखा होगा उसमें हम लोगों ने पिछले 12 महीने का यानी कि पूरा 2021 का current affairs हर महीने वाई कवर किया हुआ है। तो अगर आप लोगों को पुरानी क्लास में देखना है, पिछले साल का current affairs पढ़ना है, तो monthly current affairs 2021 के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसमें जाकर आप लोग देख सकते हैं। आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे जनवरी 2022 का current affairs कि आखिर 2022 में जो जनवरी में जो घटनाएं घटी हुई हैं आपकी परीक्षाओं में उनसे किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं, कौन-कौन से क्वेश्चंस आप देखिए जनवरी की घटनाओं से आपकी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं, उन सभी क्वेश्चंस को देखने की हम लोग कोशिश करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन पर, किसे अंग्रेजी भाषा के लिए वर्ष 2021 का साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है? क्या पूछ रहा है आपसे? आपसे कह रहा है किसे अंग्रेजी भाषा के लिए वर्ष 2021 का साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है? स्मृति वर्मा, आशा चौधरी, नमिता गोखले या मनिका झा? बताइए। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि नमिता गोखले हैं, यानी कि इसमें आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्या है? सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। और अगर आप देखें तो साहित्य अकादमी ने प्रतिष्ठित साहित्य अकादमी पुरस्कार, साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार और बाल साहित्य पुरस्कार की घोषणा की थी। और साहित्य अकादमी पुरस्कार में हिंदी के लिए दया प्रकाश सिन्हा को उनके नाटक था एक सम्राट अशोक और अंग्रेजी के लिए नमिता गोखले को उनके उपन्यास थिंग्स टू लीव बिहाइंड और पंजाबी के लिए खालिद हुसैन को उनके कहानी संग्रह था सुला दा सालन के लिए साहित्य पुरस्कार दिया गया था। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, ये क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार आपसे, साहित्य अकादमी पुरस्कार से क्वेश्चंस आते रहते हैं, हमेशा आते रहते हैं। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे?
सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। और याद रखिए पहली बार उन्नीस सौ चौवन में दिया गया था। कब? उन्नीस सौ चौवन में। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या पूछ रहा है? ये पूछ रहा है कि किस देश से संबंधित खिलाड़ी रॉस टेलर ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। यानी कि इनका कहने का मतलब है कि निम्नलिखित में से किस देश से संबंधित खिलाड़ी रहे हैं रॉस टेलर, इन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की हुई है। इनका संबंध ऑस्ट्रेलिया से, इंग्लैंड से या न्यूजीलैंड से या जिम्बाब्वे से है। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि न्यूजीलैंड से है। कहां से है? न्यूजीलैंड से इनका संबंध है। न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम के दिग्गज बल्लेबाज हैं रॉस टेलर, इन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। और इस खिला कीवी खिलाड़ी ने अपने इंटरनेशनल करियर में चार सौ पचास पैंतालीस मैच खेले, जिसमें आप देखिए चालीस शतक जमाए हुए हैं। समझ रहे हैं आप लोग? तो एक जाने माने खिलाड़ी रहे हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या पूछ रहा है? कौन व्यक्ति Railway बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ नियुक्त के रूप में नियुक्त किए गए हैं? कौन व्यक्ति Railway बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ के रूप में नियुक्त हुए हैं? S K Nigam, T S Saxena, M M Chopra या बी के त्रिपाठी। तो याद रखिए बी के त्रिपाठी साहब को नियुक्त किया गया है। तो इसमें आप लोग डी ऑप्शन लगाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति भारतीय तटरक्षक बल के एक सौ चौबीसवें महानिदेशक बने हैं? कौन व्यक्ति भारतीय तटरक्षक बल के चौबीसवें महानिदेशक बने हैं? K K Chaudhary, B S Pathania, R N Sharma, P K Mathur. तो याद रखिए इसमें बी एस पठानिया साहब होंगे, ठीक है। तो आप लोग भारतीय तटरक्षक बल, इसे इंडियन कोस्ट गार्ड के नाम से जानते हैं। इसकी स्थापना अगस्त अठारह अगस्त उन्नीस सौ अठहत्तर में हुई थी, ठीक है। और इसका headquarter Indian coast guard headquarter New Delhi में देखने को मिलेगा। कहाँ? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस किस की, किस क्रिकेट टीम ने अंडर 19 एशिया कप 2021 का खिताब जीता है? भारत ने, श्रीलंका ने, बांग्लादेश ने, पाकिस्तान ने? बताइए क्या लगाओगे आप लोग? तो भारत ने जीता हुआ है। किसने? भारत ने जीता हुआ है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, 3 जनवरी 2022 को भारत की पहली महिला शिक्षक सावित्रीबाई फूले की कौन सी जयंती मनाई गई?
किनकी? सावित्रीबाई फूले की कौन सी जयंती मनाई गई? एक सौ सत्तासीवीं, एक सौ इक्यानवेवीं, एक सौ अंठानवेवीं, एक सौ मतलब दो सौवीं। तो याद रखिए एक सौ इक्यानवेवीं। और आपको बता दूं कि सावित्रीबाई फूले के जन्म की बात करें तो 3 जनवरी 1831 में इनका जन्म हुआ था और 10 मार्च अठारह सौ संतानवे में इनकी डेथ हो गई थी। तो ये आप लोग याद रखिएगा। सत्य शोधक समाज भी आप लोगों ने देखा होगा, इनसे भी जुड़ी रही है ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस देश से संबंधित खिलाड़ी मोहम्मद हाफिज ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लिया है? भारत के हैं या पाकिस्तान के हैं या अफगानिस्तान के हैं, बांग्लादेश के हैं, कहाँ के हैं बताइए कुछ इसके बारे में। किस देश से संबंधित खिलाड़ी मोहम्मद हाफिज ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लिया है? किससे है ये? इनका संबंध है आप देखें पाकिस्तान से। कहाँ से है? पाकिस्तान से। और आप सभी भी जानते हैं कि हमारे पड़ोसी हैं, पाकिस्तान हमारा पड़ोसी भी है। और 1947 तक आप सभी जानते हैं कि पाकिस्तान भारत का ही हिस्सा हुआ करता था, लेकिन कुछ महत्वाकांक्षी लोगों की अपनी जिनकी महत्वाकांक्षा थी उनके कारण आप देखिए भारत से अलग करके पाकिस्तान एक नया देश बना था। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के ऑलराउंडर्स और पूर्व कप्तान रहे मोहम्मद हाफिज ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। और आपको बता दूं कि हाफिज ने अप्रैल 2003 में जिम्बाब्वे के खिलाफ वनडे मुकाबले में अपने इंटरनेशनल क्रिकेट की शुरुआत की थी और इसके बाद अगस्त 2003 में इन्होंने टेस्ट डिब्यू और अगस्त 2006 में टी ट्वेंटी डेब्यू किया था। वहीं दिसंबर 2018 में आखिरी टेस्ट, जुलाई 2019 में आखिरी वनडे और नवंबर 2021 में इन्होंने आखिरी टी ट्वेंटी खेला हुआ है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन क्या पूछ रहा है, कौन भारत का पहला एलपीजी युक्त और धुआं मुक्त राज्य बना है? आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल, बताइए। तो ये आपको बता दूं हिमाचल प्रदेश बना है। क्या बना है? हिमाचल प्रदेश बना है। अब आप लोग कहेंगे कि हिमाचल प्रदेश के बारे में भी कुछ बता दीजिए, तो आपको बता दूं इसकी, इसका गठन 25 जनवरी 1971 को हुआ था। अब आप कहेंगे कि इसकी राजधानी भी बता दीजिए, शिमला है, दूसरी राजधानी इसकी धर्मशाला है, और यहाँ आप विधानसभा सीटें अड़सठ हैं, राज्यसभा में तीन सीटें हैं, लोकसभा में चार सीटें हैं। जब भी किसी राज्य का उल्लेख होता है तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी याद रख लिया करिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, इनमें से कौन भारत की पहली कागज रहित अदालत बनी है? Delhi high court, Rajasthan high court और गुजरात हाई कोर्ट या केरल हाई कोर्ट? तो आप देखेंगे केरल हाई कोर्ट। क्या? केरल हाई कोर्ट, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा।
केरल। आप लोग सुनते रहते हैं केरल सबसे अच्छी स्थिति है, शिक्षा में देख लीजिए, स्वास्थ्य में देख लीजिए, हर क्षेत्र में आप देखिए कि केरल की स्थिति बहुत बढ़िया रहती है। अगर केरल के बारे में आप लोग जानना चाहें तो इसके बारे में भी बता देते हैं दो चार पॉइंट। इससे क्या रहेगा कि आप लोगों को से अगर क्वेश्चंस पूछता है तो आप बेहतर क्या कर पाएंगे, बेहतर आंसर दे पाएंगे। तो आप सभी जानते हैं इसकी कैपिटल क्या है, तिरुवनंतपुरम। इसका गठन हुआ था 1 नवंबर 1956 में केरल राज्य का। और यहाँ आप देखें तो आपको विधानसभा में 140 सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा में आपकी 9 सीटें हैं, लोकसभा में 20 सीटें हैं। ठीक है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष प्रतिवर्ष विश्व बैल दिवस जनवरी महीने की किस तारीख को मनाया जाता है? प्रतिवर्ष विश्व बैल दिवस किस तारीख को मनाते हैं? ये आप लोगों को याद रखना चाहिए, 2 तारीख, 3 तारीख, 4 तारीख या 5 तारीख। तो 4 तारीख को आपका विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। आप देखेंगे कि 4 जनवरी को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि इस दिन ही लुइस ब्रेल का जन्म हुआ था और लुइस ब्रेल ने ही बेल ब्रेल लिपि को जन्म दिया था। इस लिपि के माध्यम से नेत्रहीन व्यक्ति, दृष्टिहीन या आंशिक रूप से नेत्रहीन व्यक्ति पढ़ सकते हैं। और याद रहे कि पहला विश्व ब्रेल दिवस ब्रेल दिवस 4 जनवरी 2019 को मनाया गया था। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने नवंबर 2018 में इस तारीख को मनाने का प्रस्ताव रखा था। और इस दिवस का उद्देश्य ब्रेल के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाना है एक तरह से। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या है, कौन व्यक्ति विस्तारा एयरलाइंस के एयरलाइंस के नए सीईओ हैं? बताइए कौन है? निवेश वर्मा, विनोद खन्ना और यूसुफ अली और सलीम जफर। अगर आप लोग विस्तारा एयरलाइंस की बात करें तो आप देखेंगे इसकी स्थापना 2013 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम में देखने को मिलेगा और विनोद कन्नन इसके क्या है, सीईओ है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या पूछ रहा है, कौन तेल और प्राकृतिक गैस निगम की पहली महिला प्रमुख बनी है? मनीषा लांबा, दीपिका ठाकुर, वैष्णवी दास, अलका मित्तल। अलका मित्तल, तो याद रखिए अलका मित्तल बनी है इसमें। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगर हम लोग इसकी तेल और प्राकृतिक गैस निगम की बात करें तो इसकी स्थापना 14 अगस्त 1956 में हुई हुआ था और न्यू बसंत कुंज नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा।
अगला क्वेश्चन हमारे सामने, कौन अकेले, कौन अकेले दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाली पहली भारतीय मूल की महिला बनी? गीता चोपड़ा, अंजलि समोता सामोता और हरप्रीत चंडी, पूजा खंडेलवाल। तो याद रखिए इसमें आपकी हरप्रीत चंडी, ठीक है, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाली पहली भारतीय मूल की महिला बनी है हरप्रीत चंडी, ठीक है। और हाल ही में ब्रिटिश सेना की बत्तीस वर्षीय भारतीय मूल की सिख सैन्य अधिकारी और फिजियोथेरेपिस्ट हरप्रीत चंडी दक्षिणी ध्रुव साउथ पोल पहुंच गई हैं और इसी के साथ वे बिना किसी समर्थन और मदद के अकेले ही इस कठिन यात्रा को पूरा करने वाली पहली आश्रित महिला बनी हुई हैं, ठीक है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। अपने पूरे सफर में हरप्रीत ने सतत 700 मील यानी कि 1127 किलोमीटर की यात्रा की हुई है। और यहाँ आप देखेंगे शून्य से 50 डिग्री सेल्सियस के नीचे के तापमान और करीब 90 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही ठंडी हवाओं का सामना भी इन्होंने किया हुआ है। तो आप समझ सकते हैं कि महिलाएं किसी क्षेत्र में कम नहीं हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, कौन व्यक्ति यूको बैंक के नए एमडी बने हैं? कौन व्यक्ति यूको बैंक के नए एमडी बने हैं? अजीत सिंह पवार, सोमाशंकर प्रसाद, सुमित कुमार मागू और वरुण दास शर्मा। वरुण दास शर्मा कौन होंगे इसमें? तो याद रखिए सोमा शंकर प्रसाद होंगे। बी ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। यूको बैंक की बात करें तो 6 जनवरी 1943 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको कोलकाता में देखने को मिल जाएगा। कहाँ? कलकत्ता में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस शहर में भारत का पहला ओपन रॉक म्यूजियम खोला है? कहाँ खुला है? हैदराबाद, देहरादून, नासिक, चंडीगढ़। तो याद रखिए हैदराबाद में खुला है। कहाँ खुला है? हैदराबाद में। ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, दिए गए दिए गए वर्ष 2020 के राष्ट्रीय जल पुरस्कारों से में किसे सर्वश्रेष्ठ राज्य श्रेणी का पुरस्कार मिला है? पंजाब को, उड़ीसा को, उत्तर प्रदेश को, केरल को। तो आप देखिए उत्तर प्रदेश को मिला है। किसको? उत्तर प्रदेश को। और उत्तर प्रदेश आपको वैसे बता दूं कि राजनीति की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आप देखिए कि यहाँ सबसे ज्यादा लोकसभा में, सबसे ज्यादा विधानसभा में, सबसे ज्यादा राज्यसभा में, सबसे ज्यादा आपका विधान परिषद में सीटें देखने को मिलेगी। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। 24 जनवरी 1950 को इसे राज्य बनाया गया था और आप सभी जानते हैं कि 24 जनवरी को राज्य दिवस के रूप में भी मनाते हैं उत्तर प्रदेश राज्य दिवस के। यहाँ विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में आपकी 80 सीटें हैं, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
क्या पूछ रहा है? इनका पूछना है कि यूपी सरकार ने मैनपुरी सैनिक स्कूल का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा है? यूपी सरकार ने, उत्तर प्रदेश सरकार ने मैनपुरी सैनिक स्कूल का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा है? अटल बिहारी वाजपेयी, जनरल जनरल बिपिन रावत, श्रीनिवास रामानुजन, सुशांत सिंह राजपूत। तो जनरल बिपिन रावत साहब के, जनरल बिपिन रावत साहब के। बी ऑप्शन कैसा रहेगा? बिल्कुल सही रहेगा। आप सभी जानते हैं कि हमारे देश के एक सीडीएस, पहले सीडीएस आप सोचिए कि हमारे थे बिपिन बिपिन रावत साहब, और आपने देखा होगा कि इनका देहांत हो गया था 8 दिसंबर 2021 में एक वायु दुर्घटना में, वायुयान दुर्घटना में। इनका जन्म हुआ था 16 मार्च उन्नीस सौ अंठावन को, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। कौन व्यक्ति पंजाब के नए नए police महानिदेशक डीजीपी बने हैं? B S Chandrawat, N C Jakhar, V K Bhawra और टी एस सूरपाल। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? तो बी के भावरा, बी के भावरा, यानी कि आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। और पंजाब की बात करें तो आप देखिए पंजाब तो आजकल काफी चर्चा में बना हुआ है, चुनाव हुए थे यहीं हाल ही में। आप देखेंगे विधानसभा में यहाँ 117 सीटें हैं और राज्यसभा में 7 सीटें हैं, लोकसभा में 13 सीटें हैं। और पंजाब को राज्य बनाया गया था 1 नवंबर 1966 में और चंडीगढ़ इसकी राजधानी है, ठीक है, पाकिस्तान से लगा हुआ हमारा राज्य है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, पीएम मोदी ने प्रतिवर्ष पूरे भारत में किस तारीख को वीर बाल दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की हुई है? 26 दिसंबर, 31 दिसंबर, 7 दिसंबर, माफ करिए 7 जनवरी, 11 जनवरी। तो 26 दिसंबर को, कब? 26 दिसंबर को। इसमें क्या लगाओगे? ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो आप सभी जानते हैं कि 10वें गुरु गोविंद सिंह की जयंती के मौके पर प्रधानमंत्री मोदी साहब ने पूरे भारत में हर 26 दिसंबर को हर वर्ष वीर बाल दिवस मनाने की घोषणा की हुई है। छब्बीस दिवस, 26 दिसंबर वही दिन है जिस दिन साहिबजादे जोरावर सिंह, साहिबजादे फतेह सिंह इस दिन के लिए कुर्बान हो गए थे और उन्हें दीवार में जिंदा चुनवा दिया गया था। इन दो महान विभूतियों ने किसी और धर्म को चुनने के बजाय मौत को गले लगाया था, तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, ये पूछ रहा है कि प्रतिवर्ष विश्व हिंदी दिवस जनवरी महीने की किस तारीख को मनाया जाता है? क्या कह रहे हैं? जनवरी विश्व हिंदी दिवस जनवरी की किस तारीख को मनाया जाता है? 7 तारीख, 8 तारीख, 10 तारीख, 12 तारीख। तो 12 तारीख कब? 10 तारीख को। 12 तारीख को कुछ भी एक और दिवस मनाया जाता है, आप लोग बताइए क्या मनाया जाता है?
इस दिवस को वर्ष 2006 में भारत के पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के द्वारा 10 जनवरी को प्रतिवर्ष मनाए जाने की घोषणा की गई थी। और इस दिवस को मनाने का उद्देश्य पूरे विश्व में हिंदी भाषा के प्रचार प्रसार के लिए अत्यधिक प्रयास करना और इसे अंतर्राष्ट्रीय भाषा के रूप में विकसित करने के लिए हर स्तर के कदम उठाना। और याद रहे कि इसके अलावा भारत में 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं। 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है, 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है। अगर क्वेश्चंस पूछे तो आराम से आप लोग आंसर दे पाएंगे। अगला क्वेश्चन है, दिए गए वर्ष 2022 के ग्लोबल ग्लोब्स अवार्ड में किसे बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला हुआ है? ए ऑप्शन कह रहा है आपसे निक, Nicole Johnson, Andrew Garfield, Alexander Rose, Rossi, Tom Jersey. तो एंड्रयू गारफील्ड, बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन भारतीय डीजे पांडियन की जगह एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के नए उपाध्यक्ष बने हैं? बताइए। एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के नए उपाध्यक्ष बने हैं मोहन सरदाना, रमेश नायर, जिग्नेश चावला, उर्जित पटेल। तो उर्जित पटेल साहब बने हैं। ठीक है, और आप सभी जानते हैं कि एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, इसकी स्थापना 16 जनवरी 2016 को की गई थी। ठीक है, इसका हेडक्वार्टर बीजिंग चाइना में है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन भारत के तिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बने? ए ऑप्शन है आपका आदेश देशमुख, बी कह रहा है नीतीश प्रमाण परिणाम और वैभव ओझा, भरत सुब्रमण्यम। तो याद रखिए भरत सुब्रमण्यम। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। चलें आगे चलें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, रेल मंत्रालय ने केवड़िया रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रख दिया गया? क्या रखा है इसने? Vallabh Bhai railway station, Ekta Nagar railway station, unity India railway station, समस्त एकता रेलवे स्टेशन। तो एकता नगर रेलवे स्टेशन रखा गया। क्या बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, 11 जनवरी 2022 को पूरे भारत में लाल बहादुर शास्त्री की कौन सी पुण्यतिथि मनाई गई? छप्पनवीं, अंठावनवीं, चौंसठवीं, इकहत्तरवीं। तो याद रखिए छप्पनवीं मनाई गई। कौन सी? छप्पनवीं।
अगर लाल बहादुर शास्त्री के बारे में हम लोग बात करें तो इनका जन्म 2 अक्टूबर 1904 में हुआ था। इनकी डेथ 11 जनवरी 1966 में हुई थी ताशकंद में। आप सभी जानते हैं कि हमारे देश के प्रधानमंत्री रहे हैं और ऐसे प्रधानमंत्री रहे हैं जिन्होंने खाद्यान्न के संकट से बाहर निकाला था। और इनके बारे में आप देखिए चर्चित कई कहानियां हैं और मुझे लगता है कि अगर आप लोगों को जानने की इच्छा है, दिलचस्पी है ना, तो Biography के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बना रखी है, उसमें सभी प्रधानमंत्रियों के बारे में आपकी बात की गई है, सभी की Biography कवर की गई है। तो इसमें ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। कौन व्यक्ति अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के नए मुख्य अर्थशास्त्री बने हैं, बताइए। Simon Maxson, Olivier Gourinchas, Manolis Phillips और रिचर्ड एनालिस। बताइए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, सुना है इसका नाम कि नहीं सुने हो? तो इसमें आप लोगों को याद रखना होगा, इसमें है ओलिवियर गोरिंचस, ठीक है, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। और इसकी बात करें तो देखिए जुलाई 1944 में इसकी स्थापना हुई थी, वॉशिंगटन डीसी यूएसए में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और जो अपने सदस्य राष्ट्रों को वैश्विक आर्थिक स्थिति पर दृष्टि रखने का काम करती है, ये अपने जो इसके सदस्य हैं उन्हें आर्थिक और तकनीक की सहायता भी उपलब्ध कराता है आईएमएफ, ठीक है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के नाम से जानते हैं इसे। प्रतिवर्ष जनवरी महीने की किस तारीख को पूरे भारत में राष्ट्रीय युवा दिवस नेशनल यूथ डे मनाया जाता है? और इसी के बारे में मैं पीछे पूछ रहा था आप लोगों से, बताइए। 10 जनवरी, 11 जनवरी, 12 जनवरी, 14 जनवरी कब मनाया जाता है? तो आप सभी जानते हैं कि 12 जनवरी को मनाया जाता है। कब? 12 जनवरी को मनाया जाता है, यानी कि इसमें क्या लगाओगे? सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। और आप सभी को मालूम होना चाहिए कि जो हमारे स्वामी विवेकानंद साहब थे, इनके जन्मदिन को मनाते हैं हम लोग विश्व युवा राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में। और इससे पहले पहले भारत सरकार ने 12 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी में राष्ट्रीय युवा दिवस मनाने का ऐलान किया था, जिसके बाद आप देखिए हर साल आपका मनाया जा रहा है और अड़तीसवां राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया गया अभी हाल ही में। इनका जन्म आप सभी जानते हैं, स्वामी विवेकानंद का 12 जनवरी अठारह सौ तिरसठ में हुआ था और 4 जुलाई 1902 में इनकी डेथ हो गई थी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस देश से संबंधित क्रिकेटर क्रिस मॉरिस ने खेल के सभी प्रारूपों से संन्यास लिया है? किस खेल से इनका संबंध रहा है, किस देश से क्रिकेटर है? दक्षिण अफ्रीका, West Indies, New Zealand, Australia. तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि दक्षिण अफ्रीका के हैं। कहाँ के हैं? दक्षिण अफ्रीका के हैं। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, किसे वीवो की जगह इंडियन प्रीमियर लीग का नया टाइटल स्पॉन्सर बनाया गया है? जियो, पतंजलि, टाटा, सैमसंग। तो याद रखिए टाटा को बनाया गया है। किसे बनाया गया है? टाटा को बनाया गया है। और अभी तक आप देख रहे होंगे कि वीवो था, लेकिन वीवो को हटा दिया गया है। वीवो की एक कंपनी है, आप सभी जानते हैं, टेक्नोलॉजी कंपनी है। और एक याद रखिए 2009 में इसकी स्थापना हुई थी। कब? 2009 में। इसका हेडक्वार्टर आपको चाइना में देखने को मिलेगा। टाटा आप देखते हैं मोटर्स बना, गाड़ियां बनाती है, देखा होगा आप लोगों ने। तो इसमें याद रखिए सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, किस पुरुष खिलाड़ी को दिसंबर 2021 का ICC player of the month award मिला है? इसमें आप देखेंगे कि मयंक अग्रवाल भारत के हैं, Mitchell Starc Australia, Dimuth Karunaratne Sri Lanka, Ajaz Patel New Zealand. तो याद रखिए एजाज पटेल न्यूजीलैंड के हैं। डी ऑप्शन इसमें बिल्कुल सही रहेगा, डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, पश्चिमी Railway ने यात्रियों के खोए हुए सामान के लिए किस पहल की शुरुआत की हुई है? पश्चिमी Railway ने यात्रियों के लिए खोए हुए सामान के लिए किस पहल की शुरुआत की है? मिशन मिलान, मिशन अमानत, मिशन पाया, मिशन मिलाया। तो मिशन अमानत, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। पूछ लेगा आपसे कि मिशन अमानत किससे संबंधित है, तो आप लोगों को याद रखना है खोए हुए सामान के लिए। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन व्यक्ति भारतीय अंतरिक्ष और अनुसंधान संगठन के अगले प्रमुख नियुक्त किए गए हैं? T Shreyas, S Somanath, M Chandrawat, K Chidambaram. भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान की बात हो रही है, संगठन की, इसरो की। तो याद रखिए एस सोमनाथ, बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, यानी कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की, तो इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस भाषा के मशहूर लेखक चंद्रशेखर पाटिल का पाटिल का बयासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया? कन्नड़ से थे, मराठी से थे, गुजराती के से थे इनका संबंध, या आपको बता दूं कि ये कहाँ के थे? पंजाबी के। तो याद रखिए कन्नड़ से इनका संबंध रहा है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। किस भाषा से इनका संबंध रहा है? कन्नड़ से। चंपा के नाम से मशहूर कन्नड़ लेखक चंद्रशेखर पाटिल का बयासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया। वह कन्नड़ साहित्य की बंद्या शैली की अग्रणी आवाज में एक थे। उन्होंने कई साहित्यिक और किसान आंदोलन और प्रदर्शनों में भाग लिया, जिसमें गोकक आंदोलन, बंदया आंदोलन, आपातकालीन विरोधी आंदोलन शामिल था। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, आंध्र प्रदेश सरकार ने सरकारी कर्मचारियों की सेवानिवृत्त आयु साठ वर्ष से बढ़ाकर कितनी कर दी?
ये कर दी उन्होंने बासठ। कितनी? बासठ साल। कितनी? बासठ, तिरसठ, चौसठ, छियासठ, अड़सठ, तो बासठ साल कर दिए। और आंध्र प्रदेश के बारे में आपको बता दूं कि इसकी राजधानी अमरावती है और तेलंगाना इसी से अलग करके बनाया गया था एक नया राज्य दिसंबर, आपने देखा होगा 2014 की बात है। एक नवंबर 1956 में आपको बता दूं आंध्र प्रदेश का गठन हुआ था राज्य के रूप में। और वैसे तो आपको बता दूं भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य है ये कौन सा? आंध्र प्रदेश। यहाँ विधानसभा में आप देखेंगे 175 सीटें हैं, विधान परिषद में अंठावन सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में आपकी 25 सीटें हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रसिद्ध व्यक्तित्व कमाल खान इकसठ वर्ष की आयु में निधन हो गया। वह थे पत्रकार थे, गायक थे, अभिनेता थे, वैज्ञानिक थे। तो आप सभी जानते हैं कि क्या थे? पत्रकार थे। कमाल खान पत्रकार थे, एनडीटीवी से जुड़े हुए थे। कौन, अगला है क्वेश्चन, कौन व्यक्ति भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद के नए अध्यक्ष बने हैं? Professor Rameshwar Datta, professor Neelkanth Jha, professor Raghuvendra Tanwar और प्रोफेसर अमृत रावत। बताइए कौन होगा? तो इसमें प्रोफेसर रघुवेंद्र तंवर होंगे। ठीक है, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्या होगा? सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Indian Council of Historical Research की बात करें तो आप देखेंगे 27 मार्च 1972 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में देखने को मिल जाएगा आपको, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रतिवर्ष पूरे देश में भारतीय सेना दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? कौन सा भारतीय सेना दिवस किस तारीख को मनाते हैं? 15 जनवरी, 12 जनवरी, 18 जनवरी, 21 जनवरी। तो 15 जनवरी को आपका भारतीय हिंद भारतीय सेना दिवस मनाते हैं। और आपको बता दूं कि यह प्रति वर्ष 15 फरवरी को, 15 जनवरी को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि 1945 में इंडियन आर्मी की कमांड भारतीय मूल के एम करियप्पा को मिली थी। इस बार इस दिवस के मौके पर जैसलमेर में बड़ा तिरंगा झंडा फहराया गया जो 225 फीट लंबा, 150 फीट चौड़ा था। ठीक है, इसका वजन आप देखेंगे करीब 1000 किलोग्राम का था। ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। किस बैडमिंटन खिलाड़ी ने इंडियन ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? लोह कीन यू, चिराग शेट्टी, हेड्रा सैती सेतियावान, लक्ष्य सेन। तो इसमें लक्ष्य सेन है। क्या है? डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया ने द एसेज 2022 यानी कि 2021-22 क्रिकेट श्रृंखला जीती है। यह श्रृंखला किन दो देशों के बीच खेली जाती है? Australia Bharat, Australia New Zealand, Australia England, Australia West Indies. तो ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड के बीच। सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा इसमें।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, पीएम प्रधानमंत्री मोदी ने प्रतिवर्ष किस तारीख को नेशनल स्टार्टअप डे के रूप में मनाने की घोषणा की है? 11 जनवरी, 15 जनवरी, 16 जनवरी, 19 जनवरी। तो याद रखिए 16 जनवरी को। कब? 16 जनवरी को। अब किस रूप, रूप में मनाएंगे? नेशनल स्टार्टअप डे के रूप में। और ये आप देखें प्रधानमंत्री साहब काफ़ी स्टार्टअप की बात करते रहते हैं। और इस दिवस को मनाने का उद्देश्य है कि स्टार्टअप के कल्चर को भारत के दूर दराज के इलाकों तक पहुंचाया जाए। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। महान कथक नर्तक पंडित बिरजू महाराज का 83 वर्ष की उम्र में निधन हो गया, जिनका पूरा नाम क्या था बताइए? इनका पूरा नाम बृजमोहन नाथ मिश्र, बृजपाल दास गोपाल, ब्रजेन ब्रजेश चंद्रनाथ मिश्र, बृजपाल ना रामनाथ दास। तो याद रखिए इनका नाम पूरा क्या था? इनका नाम था बृजमोहन नाथ, बृजमोहन नाथ मिश्र। ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। 17 जनवरी 2022 को इनकी महान कथक नर्तक पंडित बिरजू महाराज की डेथ हो गई थी हृदयघात के कारण। और बिरु बिरु बिरजू महाराज कथक से के पर्याय थे। बिरजू महाराज का पूरा नाम बृजमोहन नाथ मिश्र था। उनका जन्म 4 फरवरी 1947 को लखनऊ के प्रसिद्ध कथक नर्तक परिवार में हुआ था। लखनऊ घराने से ताल्लुक रखने के बाद बिरजू महाराज कथक नर्तक होने के साथ साथ शास्त्रीय गायक भी थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, वेस्ट इंडीज, किस वेस्ट इंडीज के पूर्व क्रिकेटर को ब्रिटेन का नाइटहुड सम्मान मिला है? Brian Lara, Clive Lloyd, Marlon Samuels, Jason Holder. तो याद रखिए क्लाइव लॉयड, बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कौन व्यक्ति परिधान निर्यात संवर्धन परिषद के नए अध्यक्ष बने हैं? परिधान निर्यात परिषद के अध्यक्ष बने हैं अमित राणा, वेणुगोपाल सिंह, कमल पाटेकर, नरेंद्र गोयनका। तो याद रखिए इसके बने हैं कौन? नरेंद्र गोयनका। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, किस देश में पूर्व प्रधानमंत्री मंत्री रहे हैं तोशिकी केफू का ये 91 वर्ष की उम्र में निधन होगा? ब्राजील के थे, पेरू के थे, या ये आपके जापान, जापान के थे या माली के थे? तो जापान के थे। कौन? तोशिकी कैफू, ये जापान के थे। और आप सभी जानते हैं कि जापान आपका एशिया में ही पड़ता है, इसकी राजधानी टोक्यो है। ठीक है, परमाणु बम भी गिराए गए थे 1945 में, आपको याद है? किस सुंदरी ने मैसेज मैसेज वर्ल्ड 2022 का खिताब जीता है? मैसेज वर्ल्ड 2022 का। सीलिन फोर्ड ने, जॉन्डी फियर्स ने, हरनाज संधू ने, लिजा एसेल ने। तो ये आपको याद रखना चाहिए, सेलिन फोर्ड ने। किसने? सीलिन फोर्ड ने, यानी कि ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अमेरिकी की अमेरिकी सीलिन फोर्ड ने मैसेज वर्ल्ड 2022 का खिताब जीता हुआ है। इससे पहले भारतीय सुंदर सुंदरी हरनाज संधू ने मिस वर्ल्ड 2022 का खिताब जीता हुआ है, याद रखिएगा। और वहीं इस मैसेज वर्ल्ड मैसेज वर्ल्ड 2022 प्रतियोगिता में नवदीप कौर ने को best national cost cost costume title award मिला है, ठीक है, ये ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन व्यक्ति भारत के अगले उप थल सेना अध्यक्ष बने? तो ए रमेश प्रजापति, मनोज पांडे, अशोक नंदा, राजेश चावला। तो याद रखें मनोज पांडे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। क्या कह रहा है, कौन न्याय घड़ी स्थापित करने वाला वाली भारत की पहली हाईकोर्ट बन गई है? कौन न्याय की घड़ी जस्टिस क्लर्क स्थापित करने वाली भारत की पहली हाईकोर्ट बनी है? कौन सी है? Kerala high court, Rajasthan high court, Allahabad high court, Gujarat high court. और आप देखिए कि सर्वोच्च पद पर बैठे हुए प्रधानमंत्री हों, गृह मंत्री हों, अभी ये गुजरात से ही आते हैं निकल के, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। तो इसमें डी ऑप्शन रहेगा आपका। और गुजरात की राजधानी गांधी नगर है, इसे आप देखेंगे एक मई 1960 को राज्य बनाया गया था। विधानसभा में एक सौ बयासी सीटें हैं, राज्यसभा में ग्यारह सीटें हैं, लोकसभा में आपकी छब्बीस सीटें हैं, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिए। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, 19 जनवरी 2022 को पूरे भारत में राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? तेरहवा, सत्रहवा, इक्कीसवा या छब्बीसवा? तो आप देखेंगे कि इसका सत्रहवा मनाया गया है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। आप देखेंगे 2006 में इसकी स्थापना की गई थी। इसका हेडक्वार्टर आपको न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा, नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, किस पुरुष खिलाड़ी को वर्ष 2021 का FIFA player of the year चुना गया है?
लियोनल मे, लियोनल मेसी, रॉबर्ट लेवान लेवांडोव्स्की और केविन डी ब्रुइन या एर्लिंग हालैंड। तो याद रखिए रॉबर्ट रॉबर्ट लेवांडोस्की, ठीक है, यानी कि बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति एयर इंडिया के नए प्रमुख के रूप में नियुक्त किए गए? एयर इंडिया के रूप में विक्रम देव दत्त, जय जयेश मित्तल, अखिलेश शर्मा, लोकेंद्र सिंह। तो याद रखिए विक्रम विक्रम देवदत्त हैं। और एयर इंडिया आप सभी जानते हैं कि 1932 में इसकी हेड इसकी स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। और क्या स्थिति है आप लोग सभी जानते हैं इसके। कौन ऑस्ट्रेलियाई बिग बैश लीग में खेलने वाले पहले भारतीय पुरुष क्रिकेटर बन गए? युवराज सिंह, उन्मुक्त चंद, अंबाती रायडू और रविंद्र जडेजा। तो उन्मुक्त चंद बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा इसमें, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कौन महिला यूरोपीय संघ की संसद की नई अध्यक्ष बनी है? Roberta Metsola, Christina Martin, Julia Lara, Sarman Lawrence. तो याद रखिए रॉबर्ट मेट्सोला, रॉबर्ट मेट्सोला, यानी कि क्या लगाओगे? ए ऑप्शन। यूरोपीय संघ की बात करें तो इसकी स्थापना 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी, ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन पाकिस्तान की पहली ट्रांसजेंडर डॉक्टर बनी है? नजमा खान, सारा गिल, आयशा अख्तर, बिल्किस बेगम। तो सारा गिल, ठीक है, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, भारतीय महिला खिलाड़ी सानिया मिर्जा ने किस देश से सन, किस खेल से संन्यास लेने की घोषणा की है? टेनिस, क्रिकेट, हॉकी, बैडमिंटन। तो टेनिस के खेल से जुड़ी रही हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किन तीन राज्यों ने 21 जनवरी 2022 को अपना 50वां दिवस मनाया है, स्थापना दिवस? उत्तराखंड, बिहार, झारखंड, उत्तराखंड, सिक्किम, मणिपुर, झारखंड, नागालैंड, सिक्किम, मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा। तो याद रखिए इसमें मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। इनका स्थापना दिवस मनाया जाता है एक कब? 21 जनवरी को। इन तीनों राज्यों के बारे में आप लोगों को बता देते हैं कुछ पॉइंट, अगर आपसे क्वेश्चंस पूछे तो आप लोग बता पाएंगे। और आप सभी जानते हैं कि पूर्वी भारत के सभी राज्य हैं।
और सबसे पहले आपका मणिपुर देख लेते हैं, कैसे? मणिपुर। तो आपको बता दूं कि इसे राज्य कब बनाया गया था? 15 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को भारत में विलय किया गया था। और यहाँ विधानसभा में 60 सीटें हैं, राज्यसभा में एक सीट है और लोकसभा में आपकी 2 सीटें हैं। और इम्फाल इसकी राजधानी हो गई मणिपुर की, ठीक है। और फिर आप देखेंगे मेघालय। अगर मेघालय की बात करें तो आप देखते हैं कि यहाँ सबसे ज़्यादा बरसात होती है, ठीक है, पूरे विश्व में। और 1 अप्रैल 1970 में इसका गठन किया गया था। शिलांग इसकी राजधानी है। 60 यहाँ विधानसभा क्षेत्र हैं, विधानसभा सीटें हैं, राज्यसभा में एक है, लोकसभा में 2 सीटें हैं। फिर आती है त्रिपुरा की बात, तो आप देखेंगे इसकी राजधानी अगरतला है। 21 जनवरी 1972 को इसका राज्य बनाया गया था। और यहाँ विधानसभा में 60 सीटें हैं, राज्यसभा में एक सीट है, लोकसभा में 2 सीटें हैं। तो एक मोटे मोटे आंकड़े याद रखा करिएगा। अगला है कौन व्यक्ति सहकारी संस्था आई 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 माफ करिए I F F C O के सत्रहवें अध्यक्ष के रूप में चुने गए हैं? किसके? I F F C O के। दिलीप संघानी, राकेश बिश्नोई, महेश चंद्रावत, तिनकेश लांबा। तो याद रखिए दिलीप संघानी है इसके। अगर इंडियन फार्मर फर्टिलाइजर कोऑपरेटिव की बात हो रही है, 3 नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ में इसकी स्थापना हुई थी। न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन व्यक्ति राष्ट्रीय राजमार्ग एंड इंफ्रास्ट्रक्चर विकास निगम लिमिटेड के नए एमडी बने हैं? बताइए कौन बने हैं? राष्ट्रीय राजमार्ग एंड इंफ्रास्ट्रक्चर विकास निगम लिमिटेड के नए सीईओ बताना है। सीएमडी कौन बने? एमडी की बात हो रही है। अनिल शर्मा, जितिन राव, चंचल कुमार, अनिस खान। तो याद रखिए है चंचल कुमार। कौन है? चंचल कुमार। और अगर हम लोग national highway and infrastructure development की बात करें तो इसकी स्थापना 2014 में हुई थी। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में देखने को मिल जाएगा आपको। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर का पहला दुग्ध गांव बना है? महरौल, जेरी, सांगली और अरनिया। तो याद रखिए आपका जेरी है, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस खेल से संबंधित पूर्व भारतीय खिलाड़ी सुभाष भौमिक का इकहत्तर वर्ष की उम्र में निधन हो गया? फुटबॉल से थे, हॉकी से थे, क्रिकेट से थे, कबड्डी से थे? तो ये फुटबॉल से जुड़े हुए थे। किससे थे? फुटबॉल से थे। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। भारत के पूर्व फुटबॉल खिलाड़ी रहे हैं, फुटबॉलर।
और आप देखेंगे भौमिक ने 20 साल की उम्र में अंतर्राष्ट्रीय डेब्यू किया था। उन्होंने 30 जुलाई 1970 को मर्डेका कप में फार्मोसा के खिलाफ अपना पहला मैच खेला था और भारत के लिए 24 अंतर्राष्ट्रीय मैच खेले, जिसमें से 9 में गोल किए उन्होंने। इसके अलावा उन्नीस सौ अड़सठ में उन्होंने राजस्थान क्लब के साथ प्रोफेशनल करियर की शुरुआत भी की हुई थी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, इंडोनेशिया की सरकार ने जकार्ता को हटाकर किस देश में नई राजधानी बनाने का ऐलान किया है? वानडोंग, योगकार्ता, नोस, नुसंतारा, देनपासर। तो याद रखिए इसका नुसंतारा होगा। सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा आपका। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, 23 जनवरी को किस व्यक्ति की जयंती पर पूरे भारत में पराक्रम दिवस मनाया जाता है? ये आप देखेंगे शंकर दयाल शर्मा, सुभाष चंद्र बोस, चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह। तो सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर आप देखेंगे पूरे भारत में पराक्रम दिवस के रूप में आप लोग मनाते हैं। किसकी? पराक्रम दिवस के। सुभाष चंद्र बोस के बारे में आप सभी को मालूम होना चाहिए कि इनका जन्म 23 जनवरी उन्नीस अठारह सौ संतानवे में हुआ था। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रतिवर्ष किस तारीख को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है? 24 जनवरी, 25 जनवरी, 20 जनवरी या 21 जनवरी? तो याद रखिए 24 जनवरी को आपका अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में आप लोग मनाते हैं। किसके? अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में। इसे मनाने का उद्देश्य यही है कि विश्व शांति और विकास के लिए शिक्षा की भूमिका को बढ़ावा दिया जा सके। इस साल की थीम रखी गई है चेंजिंग कोर्स ट्रांसफॉर्मिंग एजुकेशन रखी गई है। ठीक है, और याद रहे कि इससे पहले 3 दिसंबर 2018 को संयुक्त राष्ट्र द्वारा पारित एक प्रस्ताव 24 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस घोषित किया गया था। इसके बाद 24 जनवरी 2019 को पहला अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया गया था। इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है कई बार आपके। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, केंद्र सरकार ने इंडिया गेट में से अमर जवान ज्योति को स्थानांतरित करके किसी की प्रतिमा स्थापित की है? चंद्रशेखर आजाद, भूपेंद्र नाथ दत्त, सुभाष चंद्र बोस, वी वी एस अय्यर। तो याद रखिए सुभाष चंद्र बोस की। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला है, किस शहर में भारत की पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी शुरू की गई है? जयपुर, मुंबई, चंडीगढ़, लखनऊ। तो लखनऊ में की गई है भारत की पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी। अगला क्वेश्चन है, किसे सैयद मोदी इंटरनेशनल टूर्नामेंट 2022 में महिला एकल का खिताब जीता है?
तनीषा क्रास्टो, पीवी सिंधु, अन्ना चेओ, तेई मेई जिंग। तो याद रखिए पीवी सिंधु है, ठीक है, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, कितने वर्ष बच्चों को वर्ष 2022 का प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार दिया गया है? कौन सा प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार? तेईस, उनतीस, तैंतीस, अड़तीस। तो याद रखिए उनतीस बच्चों को दिया गया है। कितना? उनतीस बच्चों को दिया गया है। और आपको बता दूं कि प्रतिवर्ष बहादुर और प्रतिभा प्रतिभाशाली बच्चों को उनकी उपलब्धियों के आधार पर दिया जाता है, ठीक है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस टीम ने national women ICE hockey championship 2022 का खिताब जीता हुआ है? चंडीगढ़, लद्दाख, तेलंगाना, दिल्ली। बताइए इनमें से किसने जीता हुआ है? चंडीगढ़, लद्दाख और तेलंगाना, दिल्ली। तो लद्दाख ने जीता हुआ है और आप सभी जानते हैं कि केंद्र शासित प्रदेश है लद्दाख, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा सामने, आईसीसी अवार्ड 2021 में किसे सर्वश्रेष्ठ पुरुष क्रिकेटर के रूप में चुना गया है? बाबर आजम पाकिस्तान के हैं, विराट कोहली भारत के हैं, शाहिद शाहीन अफरीदी पाकिस्तान के, ग्लेन मैक्सवेल ऑस्ट्रेलिया के हैं। तो शाहीन अफरीदी को चुना गया है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है इसमें। अगला क्वेश्चन क्या है हमारे सामने? अगला क्वेश्चन है, भारत में हर वर्ष राष्ट्रीय पर्यटन दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? राष्ट्रीय पर्यटन दिवस की बात हो रही है। 21 जनवरी, 23 जनवरी, 25 जनवरी, 27 जनवरी को। बताइए। तो याद रखिएगा ये आपका 25 जनवरी को मनाया जाता है। कब? 25 जनवरी को पर्यटन दिवस के रूप में। और आप सभी को मालूम होना चाहिए कि हमारी जीडीपी में अच्छा भला योगदान करता है आपका, हमारी अर्थव्यवस्था में पर्यटन का अच्छा महत्व है, ठीक है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, उसी को बढ़ावा देने के लिए एक तरह से। अगला क्वेश्चन है, कुल कितनी हस्तियों को पद्मा अवार्ड 2022 देने की घोषणा की गई थी? 119, 128, 134 या 138? पद्मा अवार्ड की बात हो रही है तो 128 को। कब? 128 को, ठीक है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, 26 जनवरी 2022 को पूरे भारत में कौन सा गणतंत्र दिवस मनाया गया?
तिहत्तरवा, चौहत्तरवा, पचहत्तरवा, सतहत्तरवा, तो तिहत्तरवा मनाया गया है। देखिए याद रखिएगा, तीन तीन दिवस काफी आप लोगों से क्वेश्चंस पूछ लेता है। आप सभी को मालूम है कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमें आज़ादी मिली थी, तो 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान के कुछ प्रावधान लागू हो गए थे, तो संविधान दिवस के रूप में 26 नवंबर को मनाते हैं। और 26 जनवरी को पूरी तरह से आपका संविधान लागू हो चुका था, कुछ संस्थान भी आपके बहुत सारे आ चुके थे, तो गणतंत्र के रूप में हम लोग आ चुके थे, तो गणतंत्र दिवस आपका 26 जनवरी को मनाते हैं। ठीक है, जारी वर्ष 2021 की भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? नवासीवा, चौरानवेवा, पचासीवा, अठहत्तरवा। बताइए। ये आपने देखा होगा कि 180 देशों की सूची में भारत को पचासीवा स्थान मिला है, यानी कि हमारी स्थिति समझ सकते हैं। और पिछले साल हमें छियासीवा स्थान मिला हुआ था। और इसमें इस सूची में डेनमार्क, फिनलैंड, न्यूजीलैंड और नॉर्वे को टॉप स्थान मिले हुए हैं और दक्षिणी सूडान को सबसे बुरी स्थिति है। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, आंध्र प्रदेश सरकार ने तेरह नए जिलों के गठन को मंजूरी दी है। अब राज्य में जिलों की संख्या बढ़कर कितनी हो गई? चौबीस, छब्बीस, उनतीस, तैंतीस। तो याद रखिए छब्बीस हो गई। अब कितनी? छब्बीस हो गई। किसे हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड का नया चेयरमैन एवं प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है? बताइए। हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन कॉरपोरेशन लिमिटेड की बात हो रही है। नवीन रामकृष्णन, प्रदीप सिंह रावत, प्रेम सिंह राठौर, पुष्प कुमार जोशी। तो याद रखिए पुष्प पुष्प कुमार जोशी होंगे। डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा इसमें। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस खेल से संबंधित पूर्व भारतीय खिलाड़ी चरणजीत सिंह का इक्यानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया? हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट या आप देखेंगे बैडमिंटन। तो याद रखिए ये हॉकी के खेल से जुड़े हुए थे। किससे? हॉकी के खेल से जुड़े हुए थे चरणजीत सिंह। ठीक है, और अर्जुन अवार्ड पद्म पुरस्कार से इन्हें नवाजा गया था। उन्नीस सौ चौंसठ में टोक्यो ओलंपिक हॉकी में स्वर्ण पदक भी जीता था इन्होंने, यानी कि विजेता टीम के कप्तान रहे थे उस समय। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। और वह ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता टीम की कप्तानी के साथ 1960 रोम ओलंपिक की रजत पदक विजेता टीम में भी थे। इसके अलावा उन्नीस सौ बासठ में एशियाई खेलों की रजत पदक विजेता टीम में भी सदस्य थे चरणजीत सिंह। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। 28 जनवरी 2022 को महान स्वतंत्रता सेनानी लाल लाला लाजपत राय की कौन सी जयंती मनाई गई है? बताइए। लाला लाजपत राय की एक सौ तिरपन, एक सौ संतावन बी, एक सौ तिरसठ बी और एक सौ अड़सठ बी, अठहत्तर बी, माफ करिए एक सौ संतावन भी मनाई गई है। और लाला लाजपत राय की जन्म की बात करें तो आप देखेंगे 28 जनवरी उन्नीस अठारह सौ पैंसठ में इनका जन्म हुआ था और 17 नवंबर 1928 में इनकी डेथ हो गई थी। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। कौन व्यक्ति भारत के नए कौन व्यक्ति भारत के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार नियुक्त किए गए हैं? J Ashok Chopra, M Nitish Maurya, T Shravan Kumar, V Anant Nageswaran. बताइए। तो आप देखेंगे कि बी अनंत नागेश्वरम को नियुक्त किया गया मुख्य आर्थिक सलाहकार। किस शहर को 100 चार्जिंग पॉइंट वाला भारत का सबसे बड़ा ईवी चार्जिंग स्टेशन खोला है? शिमला में, जोधपुर में या गुरुग्राम में या ग्वालियर में? तो याद रखिए गुरुग्राम में खोला गया है। कहाँ? गुरुग्राम में। अब आप देखिए कि चार्जिंग की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं, गाड़ियाँ चार्जिंग वाली गाड़ियाँ आ रही हैं। किस शहर में भारत के पहले संविधान पार्क का शिलान्यास किया गया? अहमदाबाद, गांधीनगर, पानीपत, जयपुर। तो याद रखिए जयपुर में किया गया है। कहाँ? जयपुर में किया गया है। किस खिलाड़ी ने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? डेनिल मेदवेदेव ने, रोजर फेडरर ने, नोवाक जोकोविच ने, राफेल नडाल ने। तो याद रखिए राफेल नडाल ने। ऑस्ट्रेलियन ओपन की बात हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष पूरे भारत में 30 जनवरी को किस किन की पुण्यतिथि पर शहीद दिवस के रूप में मनाते हैं? चंद्रशेखर आजाद, महात्मा गांधी, नाथूराम गोडसे, राजीव गांधी। तो याद रखिए महात्मा गांधी की। और महात्मा गांधी के जन्म की अगर आप लोगों से बात करें, आप सभी जानते हैं कि इनकी हत्या कर दी गई थी। 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर का इनका जन्म हुआ था और 30 जनवरी 1948 को नई दिल्ली में इनकी हत्या कर दी गई थी नाथूराम गोडसे के द्वारा। ठीक है, अगला है सियोमारा कास्ट्रो किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है? होंडुरास, पनामा, हैती, निकारागुआ। बताइए। होंडुरास की। आप लोगों को बताइए, आप हमारे देश की पहली महिला प्रधानमंत्री का नाम क्या है और पहली राष्ट्र महिला राष्ट्रपति का नाम क्या है? और आप जिस भी राज्य से हैं उसमें बताइए पहली आपके राज्य में पहली महिला राज्यपाल कौन थी और पहली महिला मुख्यमंत्री कौन है थी। ठीक है, अगर नहीं हुई है तो तब भी बताइए। किस भारतीय खिलाड़ी ने World Games athlete of the year 2021 का खिताब जीता है? A Gurinder Singh, Mandeep Singh, P R Sreejesh, Neelkanth Sharma. तो याद रखिए P R Sreejesh, C option बिल्कुल सही है।
तो ये थे आपके जनवरी महीने की जो भी घटनाएं रही हैं उनसे संबंधित आपके महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। और जो आपकी प्लेलिस्ट सूची बना बताई हुई है monthly current affairs के नाम से, उन्हीं में आप देखेंगे कि इसको भी डाल दूंगा, तो वहीं आप लोग देखते रहिए, हर महीने की आपकी current affairs आपको मिलती रहेंगी, 2021 की भी और 2022 की भी, ठीक है। चलिए हम लोग फरवरी महीने की सभी जितने भी current affairs से जुड़ी हुई घटनाएं होंगी उनसे जुड़े हुए जो भी क्वेश्चंस आएंगे बन सकते हैं आपकी परीक्षाओं में, उन सब पर बात करेंगे, ठीक है। और इसकी पीडीएफ आपकी टेलीग्राम पर डाल देंगे, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा।